हलो, नमस्कार दोस्तों, 3 दिसंबर 2008 की हमारी डेली MCQ सिरीज में आपका स्वागत हैं, तो चलते हैं आज के हमारी क्यूशन के तरफ आज का जो पहला क्यूशन है वो है कि निमन लिकित में से किस मामले में संसद के सदसे को अयोगय गोसित है वो क्या जा सकता है तो यह आपको बताने है कि इनमें से कौन सी कंडिसन में जो पारलामेंट के मेंबर होते हैं, संसद के सदसे होते हैं, उनको अयोगय या डिस्कौलिफाइए वो गोसित क्या जा सकता है पहला है कि एगर वह सरकारी अनुबंद रखता है, तूसरा है कि एगर वह स्वेच्चा से एक विदेशी देश की नागरिक्ता प्राप्त करता है और तीसरा दिया गया है कि एगर वह स्वेच्चिक राजनितिक दल से सदसेता छोड़ जाता है, जिसकी टिकेट के उपर वह सदसे बनाया है देखो, ओबिसले आपको पता है कि तीनों के तीनों स्टेटमेंट ही सही है, ये तीनों ही कंडिसन में बेसिकली संसत का सदस से वो डिसक्वालिफाई है, वो हो जाता है सरकारी अनुबंद का मतलब यहाँ पर यहाँ पर है कि लापगा पद की बेसिकली नेक्स हो हमारा क्यूशन है, वो है लोक सभा के सभावती, निमन लिखी सरोतों में से अपने सक्तियों और करतेवियों को प्राप्त करते हैं मतलब यह है कि लोक सभा के सभावती होते हैं, वो अपने सक्तियां कहां से प्राप्त हैं, वो करते हैं पहला option दिया गए कि भारत का सविधान, दूसरा दिया गए कि राजय सभा के कारुबार की प्रिक्रिया और आचरन के नियम, और तीसरा दिया गए संसथिये सम्मेलन, अब आप एक जीज़ देखिए, एक वार आप second option को यहाँ पे देखिए, second option क्या कह रहा है, कि राजय सभा के कारुबार की प्रिक्रिया और आशन के नियम भई बात यहां पर लोकसभा की हो रहे है बीच में राजसभा का क्या लने देना तो obviously second statement यहां पर साफ साफ गलत हो जाते हैं और उसके आदार पर हम eliminate करके पास सकते हैं कि D भी गलत हो गया A भी गलत हो गया और C भी गलत हो गया नेक्स जो क्यूशन है वह है Supreme Court, Record of Court का मतलब क्या है आपको बताना कि Supreme Court में Record of Court है देखो Supreme Court के बाद बेसिकली यह पावर है Record of Court की यह आती है Article 121 के तैत इसका मतलब क्या है पहला option आप सामने दिया गया है कि सरोस न्याले के निर्ने, कारियवाही और जो करते हैं उनकी निर देखो बेसिकली आपको बताऊं तो दोनों के दोनों option ही यहाँ पे सही है क्योंकि Supreme Court की जो Record of Court पावर है वो यही कहती है इसमें दो हो सकती है बेसिकली एक तो यह है कि सरोस न्याले के निर्ने होते हैं जो कारिवाही होते हैं जो भी उनके decision है उनको बेसिकली एक तरगे से सबूत के तोर पे हैं गवाई के तोर पे उनको दर्च हैं वो कर सकते हैं इनकी recording वगरा कर सकते हैं दूसरा क्या है कि अगर अदालत के हम आउमाना करते हैं तो उस condition में Supreme Court के पास पावर होते हैं कि वह दंडित कर सकती है इसके लिए 6 मीने का कारवास यह फी 2000 रुपे तक की सजा यह फिर दोनों की condition पलाएं वो हो सकती हैं तो यह हमें ध्यान रखना हैं नेक्स्ट तो कुशन है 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 वो है है संसदिय प्रकिरिया में भारतिय नवाचारों के लिमन लिखित बयानों पर विचार कि दिये मतलब संसदिय प्रकिरिया में कौन से ऐसे options हैं जो कि भारति ध्यानाकरशन प्रस्ताव दोनों का उलेक नहीं किया गया हैं देखो इसके बारे में हमने पॉलीटी में लक्समिकान में काफी बार पढ़ा हैं और इसके बारे में आपको आंशर हो comment box में बताना है कि ध्यानाकरशन प्रस्ताव और यहां पर सुनने काल की बात यहां पर basically क की गई हैं देखो यह इसलिए important है कि UPSC इन तीन चार टोपिक से तो सुनने काल हुआ एक जो person ओर हुआ उसमें basically questions यहां पर पूस्ती रहती है तो इस chapter में काफी सारे questions बन जाते हैं छोटे-छोटे तो अगर एक बार आप उनको revise करोगे तो आपको यहां पर answer भी मिल पहला की option यह है कि यह केवल एक मांग से सम्मदित होना चाहिए दूसरा यह है कि यह मोजुदा कानूनों के संसोधन या निरस्थन के लिए सुझाव दे सकता है तीसरा है कि यह भारत के समय की निधी पर लगये वे कि किसी भी मामले से सम्मदित हो सकता है और चोथा दिया है कि है किसी मामले से सम्मदित हो सकता है जो कि नियाले द्वारा निर्नाय लेता है केवल विशेस मामलों में आपको सही option बताना है कि A B C D में से कौन सा सही है वह होने वाला या फिर A B B C C है देखो हम बात करें कटोती प्रस्ताव हुए वह basically केवल एक मांग से सम्मदित हो होना चाहिए तो इसमें एक option है या fast option है वो सी होगा बाकी 3-4 second, third और fourth हो यहापे गलत है तो यह इसे हमें धान में रखना है next question है वो है नीमल लिकित में आपको range है वो करना है कौन सा सुमेलित है वो आपको बताना है एक सेड अनुच्छे दिया गहे है और एक सेड मामले दिया गहे है पहला दिया गहा है आर्टिकल 130 दिया गहे है कि सरोज न्याले की seat से समंदित दूसरा दिया गहे है आर्टिकल 139 सरोज न्याले के मूल 16 अधिकार तेसरा दिया गहे है आर्टिकल 136 विशेस अपिल का अधिकार और चोथा दिया गहे है तो बहले सुप्रीम कोड के आदेसों और आदेसों का परवर्तन काफी सिंपल क्यूशन है इस का अंसर भी आपको कमेंड वोक्स में बताना है कि देखो डायरेक्टली एक्चुली आर्टिकल से क्यूशन पूछा गए है तो आप इजिली इस क्यूशन का अंचुर अधिकार को फोकस है वो करता है तो अब आपके लिए क्यूशन का आदेसों काफी सिंपल हो गया है तो आपको इस का अंचुर कमेंड वोक्स में बताना है नेक्स्ट जो क्यूशन आया है वो एह है भारत के सुप्रीम कोड के बारे में निमल लिखित वियानों पे विचार कीजी है प और सक्तियों को राश्टरपती द्वारा बढ़ा जा सकता है अब यहां पे गडबड हो रही है राश्टरपती द्वारा बढ़ा जा सकता है देखो यह तो गडबड हो रही है न कहीं नगी क्योंकि आपको पता है कि सुप्रीम कोट केकर पावर को बढ़ाना है तो वो काम पा बात करें कि यहाँ पर पहले स्नुम्न क्या गया रहा है कि मूल छेटरा अधिकार को बिल्कुल सही है और सलायकार काम हूँ हाँ तो एक और दो सही हो जाएगा मतलब यहाँ पर सी उप्सन थना वह वो दो नेक्स जो क्यूसन आया है वह है निमल लिखित बयानों पर निमल लिखित इस्टेटमेंट पर विचार कीजिए पहला है कि भारत सरकार की एदिनियम 1909 के प्रावधनों के तैत भारत में एदेक्स और उपसभापती का कार्यकाल शुरू हुआ दूसरा स्टेटमेंट कहा रहा है कि स्पिकर अनुपस्तित होने पर और अदेक्स का कार्यकाल खाली होने पर उपसभापती अदेक्स से करते हुआ का पालन करता है हमें सही को एदेंटिफाइ करना है पहला सरासर गलत है, सापसा पता चल ला कि 1909 के पराधोनों के तहती बात नहीं हुई है तो पहला आप गलत कर सकते हो, दूसरा बिल्कुल सही है कि बहुत जब स्पिकर नहीं होते हैं, देख्स नहीं होते हैं उस कंडिशन में उपसभापती जो भी करतावियां उनको फूलोप करते हैं तो यहाँ पर बी ओप्सन हो इसका सही हो जाएगा नेक्स्ट क्यूशन में पहला स्टेट्मेंट यह दिया गया है कि एक मंत्री संसद के उस सदन के कार्यवारी में भाग ले सकता है जिसका वे सदस्या नहीं है दूसरे स्टेट्मेंट है कि एक मंत्री जो संसद के किसी भी सदन का सदस्या नहीं है दोनों सदनों के कार्यवारी में भाग ले सकता है अब आपको पता है कि कोई भी ऐसा मेंबर जो कि basically पार्लामेंट का मेंबर नहीं बना है अभी तक अगर वो संसत का सदस्या बन रहा है तो उसको 6 मीने के अंदर संसत का सदस्या बना होता है उसके बाद ही basically वो एक तरीके से मंत्री वगरा बन सकता है यह हमने पहले काफी बार discuss भी किया है और लक्समी गांद में इसके बारे में हमने काफी बार देखा भी है इस तरह यहाँ पर पूछा कि गलत statement चूनना है पहला statement भी बिल्कुल सही है दूसरा भी बिल्कुल सही है तो यहाँ पर आप सुन हो जाएगा D कोई नहीं क्यों गलत statement इसने पूछा है तो यह हमें धान में effect रख रहा है कि पूछा क्या है तो यह थे आजगी हमारे questions तो आपको जो question बताना है comment box में वो मैंने आपको बता दिया है कि एक तो basically आपको ध्याना करसन और सुनने काल के बारे में बताना है इसके साथ ही आपको लाप की पत गोन-गो से बताना है यह थी आजगी हमारे discussion तो फिलाल इतना ही